नमस्कार दोस्तों, आज हम hindi के वर्णों की ध्वनि यानी कि साउंड सीखेंगे ताकि हम सही hindi लिखें और सही hindi बोलें। hindi में ग्यारह स्वर होते हैं और इन्हीं स्वर से हम व्यंजनों में मात्राएं लगाते हैं। इन्हीं मात्राओं की ध्वनि के अनुसार हम बोलते हैं hindi में क्या बोलना है और कैसे बोलना है। hindi में ग्यारह स्वर होते हैं, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सी और ध्वनियाँ होती हैं जो मैं आज आपको सिखाने वाली हूँ। चलिए शुरू करते हैं। एक अक्षर ले लेते हैं क। तो इसी क के साथ हम सभी ध्वनियों को पहचानेंगे और आगे सीखेंगे कि कैसे लिखना होता है और कैसे सही बोलना होता है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला स्वर होता है अ। अ में कोई मात्रा नहीं होती तो कोई भी अलग से ध्वनि नहीं होती, कोई साउंड नहीं होती। जैसे हम क बोलेंगे तो क बोलेंगे, इसमें कोई भी अलग से साउंड नहीं आ रही है। अगला है आ। आ में आ की साउंड है, तो जब हम क के साथ मात्रा लगाएंगे तो आगे डंडा लगाएंगे तब हम बोलेंगे का। अगला वर्ण होता है ई। ए की जब हम मात्रा लगाते हैं क पर तो छोटे ई की मात्रा लगती है जब, तो इसकी ध्वनि होती है के। और जब हम इसी में बड़ी ई की मात्रा लगाते हैं तो इसकी साउंड बदल जाती है। हम क्या कहते हैं? की। की। वो था की, ये है की। ओ, ओ छोटा ओ होता है ये, तो इसमें यू जैसी साउंड आती है, तो कहते हैं को। का में जब ओ की मात्रा लगाएंगे बोलेंगे को। अब बड़े ओ की मात्रा जब लगाएंगे तब दूसरी इस तरह मात्रा लगाएंगे तब बोलेंगे कू। रे, रे की जब मात्रा लगती है तो क के नीचे इस तरह से रे की मात्रा लगती है, तो हम कहते हैं क्रे। अगली मात्रा होती है ए की। ए, ए की मात्रा इस तरह लगाते हैं, एक मात्रा लगाते हैं तब बोलते हैं के। एक और मात्रा होती है जो अ की जैसी ध्वनि देती है, अ, ए, तो बोलते हैं को। अगला स्वर होता है ए, बड़ा ए, जिसमें हम मात्रा लगाते हैं तब दो मात्रा लगाते हैं। क जैसे लिखेंगे तो दो मात्रा लगाएंगे कै। ओ, ओ जब हम मात्रा लगाते हैं क पर तो ये इसकी ध्वनि, इसकी साउंड निकलती है को। और एक अन्य ध्वनि होती है जो स्वर से थोड़ी अलग होती है, वो होती है अ। जैसे क, कॉलम। अगर हम कॉलम शब्द लिखेंगे तो क, तो ये अ की मात्रा। अगली मात्रा होती है अ की, वो अ औरत वाला अ होता है, बड़ा अ, तो इसे हम कहते हैं क। एक का, ये क। अगली साउंड होती है अंग की। अंग में अ के ऊपर बिंदु लगता है। अंग, इसे पहले स्वर माना जाता था, लेकिन अब इसे स्वर नहीं माना जाता। लेकिन इसकी ध्वनि होती है, साउंड होती है अलग। जैसे क के ऊपर हम बिंदु लगाएंगे तो बोलेंगे कंग। अगली साउंड होती है अह। इसे भी पहले स्वर माना जाता था, लेकिन अब नहीं माना जाता। तो अह, मान लीजिए हम त के आगे विसर्ग लगाएंगे, ये आगे बिंदु जो होते हैं इन्हें हम विसर्ग कहते हैं। इसकी साउंड है तह, अ, अह। अगली साउंड है अंग की। ये चंद्र बिंदु के साथ होता है। चंद्र बिंदु लगाते हैं, अंग की आवाज़ आती है। तो जैसे हम क के ऊपर चंद्र बिंदु लगाएंगे तब हम मात्रा लगाएंगे इस तरह, तो ये बोलेंगे अंग। क के ऊपर बिंदु लगाएंगे बोलेंगे कंग। अ। जब क बोलते हैं तो क बोलते हैं, तो जब हम शब्द बनाएंगे क म कम, क्योंकि दोनों में मात्रा नहीं है, कम। अब आ, आ में जब हम का में मात्रा लगाते हैं आ की, तो का होता है। जब हम शब्द बनाते हैं का म काम, तो आ की मात्रा, आ की ध्वनि आ गई का म काम। अब ई की ध्वनि देखते हैं के। के जब हम शब्द बनाते हैं के ध र किधर, तो ई की ध्वनि आ गई किधर। ई, बड़ी ई की मात्रा आती है तो ई की साउंड आती है ई। की, का में लगाई जब हमने मात्रा की, की म त कीमत, तो ये आपने शब्द सीखा कीमत। ओ, ओ छोटा, जब हम ओ की मात्रा लगाते हैं को, तो जब इसके साथ शब्द बनाएंगे को ल कुल, बड़े ओ की मात्रा, तब का में लगाएंगे कू, जब इससे शब्द बनाएंगे कू ल र कूलर। रे, रे की जब हम मात्रा नीचे लगाते हैं क्रे, तो इससे शब्द बनाएंगे क्रे श क कृषक। छोटा ए, ए की जब हम मात्रा लगाते हैं तब एक मात्रा लगाते हैं, तो हमने का में लगाई तो हो गया के। इसकी साउंड होती है ए, के से वर्ड बनाएंगे तो लिखेंगे केला। अब है बड़ा ए, तो ए की जब मात्रा लगाते हैं तब दो मात्राएं लगाई जाती हैं। क में मात्रा लगाई तो बना कै, इससे शब्द बनाएंगे कैसा, कैसा।
ओ ओ की ध्वनि होती है ओ, साउंड ओ। ओ को जब हम मात्रा के रूप में लगाएंगे क में तो बोलेंगे को, इसी साउंड होगी को। इससे शब्द बनाएंगे को य ल, कोयल। अब आया अ, जो कि मात्रा नहीं होती, स्वर नहीं होता, लेकिन हिंदी भाषा में प्रयोग होता है अ, जिसमें बड़ा अ नहीं होता, ये अ। तो क हुआ, का के ऊपर जब अ लगाया अ, ये आजकल बहुत प्रयोग में लाया जाता है। जैसे क ल म कॉलम, म ल मॉल। इसमें दो मात्रा लगा के मॉल नहीं लिख सकते, गलत हो जाएगा। अगला स्वर होता है अ का। तो अ जब सी साउंड होती है अ, का में लगाएंगे मात्रा तो बोलेंगे कौ, और जब हम इसका शब्द बनाएंगे कौवा, कौवा। अगला स्वर होता है इसकी ध्वनि होती है अ, अ। इसको हम जब का पर लगाएंगे तो बोलेंगे कंग, कंग। तो इससे हम शब्द बनाएंगे तो बोलेंगे कंगन। अगला स्वर होता है अह, इसकी ध्वनि होती है अह, अह। तो इसके आगे दो बिंदु लगाए जाते हैं जिन्हें हम विसर्ग कहते हैं। इसका शब्द बनाकर देखते हैं अतः। त के आगे हमने जो बिंदु लगाए ये अह वाले बिंदु हैं, तो इसे बोलेंगे अतः। एक और स्वर नहीं होता ये, लेकिन मात्रा हम इसको प्रयोग में लाते हैं। ये चंद्र बिंदु कहलाता है, इसको हम बोलते हैं अंग। तो इसके बारे में आप अलग से सीख सकते हैं कि बिंदु कहाँ लगाते हैं, चंद्र बिंदु कहाँ लगाते हैं। ये अंग का जब हमने क के ऊपर लगाया क, तो इसका शब्द बनाएंगे कांटा। इस तरह आप सारी ध्वनियों के साथ शब्द सीख गए होंगे। उम्मीद है आप इसको भविष्य में प्रयोग लाएंगे तो सही बोलेंगे और सही लिखेंगे।